Hello guys, welcome to my channel Meenu Gr8 smart tips and tricks में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम जो है Methi paratha किस तरह से बनाते हैं वो आज आज हम यहाँ पर सीखेंगे। Methi paratha बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही इंस्टेंट तरीके से, लाइक दो मिनट में हम किस तरह से मेथी का परांठा बनाएँगे। हमें मेथी को कट करने की ज़रूरत नहीं है। आज वही मैं ट्रिक आपके लिए लेके आई हूँ कि आपका अगर परांठा खाने का मन है, मान लो मेथी का या बाथू का या कोई भी, तो आप किस ट्रिक से परांठा बनाएँ कि वो फटाफट से बन करके रेडी हो जाए। चलिए परांठा बनाना स्टार्ट करते हैं। तो Methi paratha बनाने के लिए देखिए ये मैंने मेथी ली है और ये थोड़ा सा नमक है, ये अदरक लहसुन है और एक हरी मिर्च भी ली है मैंने। तीन चार अदरक लहसुन की कलियाँ हैं, ये अदरक का पीस और एक हरी मिर्च मैंने इसमें डालने के लिए ली है। अब इसके बाद आप देख सकते हैं इसमें डालने के लिए अजवाइन है, थोड़ी सी अजवाइन मैंने ली है, ठीक है। तो इसे बनाने के लिए हमने करना क्या है, हम इसको ग्राइंडर में जो है चला देते हैं ताकि ये फटाफट से थोड़ा सा ज़्यादा पिस जाएगा। बिल्कुल बारीक हम नहीं करेंगे, लाइक जितना परांठा बनाने के लिए, क्योंकि हमने इसे आटे में गूंदना है तो हम ज़्यादा बारीक इसको नहीं करेंगे। बस एक बार ग्राइंड कर लेते हैं, हमें कट करने की ज़रूरत नहीं है। ग्राइंडर में क्या है, हम इसी में ही ये पत्ते भी मैं डाल देती हूँ। मेथी के पत्ते मैंने वॉश कर लिए हैं बहुत अच्छी तरह से। अब इसको मैं इसमें डाल लेती हूँ और इसके बाद इसी में मैं नमक डाल दूँगी, इसी में मैं अदरक लहसुन और जो हरी मिर्च है वो भी मैं इसी, और नमक आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं जितना आपने डालना है। और इसके अलावा जो है अदरक लहसुन भी मैं इसी में डाल देती हूँ, इसी में ये पिस करके रेडी हो जाएगा। और इसके साथ ही अजवाइन भी मैं इसी में डाल दूँगी। थोड़ी सी हम हल्दी भी इसमें डाल देते हैं। और इसे ग्राइंड करने के लिए मैं थोड़ा सा पानी डालने के लिए वन फोर्थ कप के लगभग हम इसमें पानी भी डाल देंगे और इसे हम ढक करके जो है ग्राइंड कर देते हैं। अब ये ग्राइंड हो चुका है तो इसे मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ जिसमें कि हमने आटा डाल के इसे गूंदना है। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल एकदम एक्यूरेट जो है पिस करके रेडी है। पूरा अदरक लहसुन भी इसमें जो है अच्छे से पिस चुका है। हमें इसे कट करने की ज़रूरत नहीं है, हमने सब कुछ इसी में ही डाल करके पीस दिया है। अब इसके बाद हम जो है इसमें आटा डाल देते हैं, जितना आटा हमने गूंदना है इसमें। मैं लगभग इसमें चार कटोरी आटा डालूँगी और इसे अच्छे से मैं गूंद लेती हूँ। अब मैं इसमें थोड़ा सा ऑयल भी ऐड कर दूँगी। ऑयल डालने से क्या होता है कि आटा जो हम गूंदेंगे वो काफ़ी सॉफ्ट रहता है और इसके साथ ही जो हम परांठा भी बना करके रेडी करेंगे वो भी इससे काफ़ी सॉफ्ट रहता है और काफ़ी अच्छे अच्छा आटा गूंद करके रेडी हो जाता है अगर इसमें हम ऑयल डालते हैं तो, यानी कि हाथ में बिल्कुल हमारे चिपकेगा नहीं।
तो थोड़ा बहुत पानी डाल करके हम इसे जो है गूंद लेते हैं, इस, इसका डो बना करके रेडी कर लेते हैं। आटा गूंद करके एकदम रेडी है। अब मैं इसे एक दूसरे बाउल में डाल करके लगभग 10 से 15 मिनट तक सेट होने के लिए छोड़ देती हूँ। अब हम इसे ढक करके 10 से 15 मिनट तक रेस्ट में छोड़ देते हैं। अब 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। चलिए अब हम आटा जो है वो चेक करते देखिए बहुत सॉफ्ट आटा गूंद करके रेडी हुआ है। और अब हम क्या करते हैं, इसका डो बना करके जो है हम इसको बेल करके इसका पराठा तैयार करते हैं। तो आप देखिए मैंने इसे डो बनाया है, आप हाथों में भी बिल्कुल नहीं चिपक रहा है ये। क्यों? क्योंकि मैंने इसमें ऑयल ऐड किया है। ऑयल ऐड करने से जो है काफ़ी सॉफ्ट पराठा बन करके रेडी होता है और बड़ी ही फटाफट ये पराठा बन करके रेडी होता है। कोई मुझे टाइम नहीं लगा, मैंने फटाफट से इसे ग्राइंड किया, सब कुछ डाल करके और जो है आटे में गूंद लिया। और अब मैं पराठा बना करके आपको दिखाती हूँ। काफ़ी अच्छा पराठा बन करके ये। अब देखिए तवा जो है गर्म करने के लिए मैंने रख दिया था लगभग एक मिनट पहले। अब इसमें हम थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लेते हैं, ठीक है, जिससे कि परांठा जो है वो काफ़ी अच्छे से नीचे से पक जाए। तो ऑयल ऐड करने से नीचे चिपकेगा भी नहीं तवे में, ठीक है। अब इसके बाद जो है मैं इसमें पराठा डाल देती हूँ और लगभग कुछ टाइम बाद मैं इसको जो है एक मिनट बाद मैं इसे पलट दूँगी। तो पलटने के बाद इस साइड में हम जो है ऑयल लगा लेते हैं। अच्छा से अगर आप घी लगाना चाहें, बटर लगाना चाहें, आप वो भी लगा सकते हैं। मैं इसमें जो है ऑयल लगा रही हूँ और इस चीज़ का ध्यान रखिए, जब भी हम पराठा बना रहे हैं और अगर हमें क्रिस्पी पराठा, अच्छा सा पराठा हमें चाहिए तो हमेशा चपटी हुई करछी का इस्तेमाल कीजिए, जिससे कि दबाव पड़े पराठे में और नीचे का जो पार्ट पोर्शन है वो भी अच्छे से पक करके रेडी हो जाए। तो जब भी हमने करछी यूज़ करनी है, आप देख सकते हैं मैं भी जो करछी यूज़ कर रही हूँ ये चपटी करछी है, जिससे कि नीचे का पार्ट जो है वो दब रहा है और अच्छे से नीचे का पोर्शन जो है वो अच्छे से पक करके रेडी हो जाएगा। आप देखिए, तो मैं इसीलिए ऑयल लगा करके दबा रही हूँ ताकि नीचे से परांठा बहुत अच्छे से और किनारों से भी अच्छे से पक जाए। तो आप देख सकते हैं परांठा जो है वो काफ़ी अच्छे से पक रहा है। परांठे को जो है कॉर्नर से दबाते हुए आप जो है परांठे को पकाएँ ताकि इसके कॉर्नर्स भी बहुत अच्छे से पक जाएँ। देखिए Methi paratha बन करके रेडी है। अब बाकी के सारे परांठे भी मैं इसी तरह से बना करके रेडी कर लेती हूँ। तो मेथी के परांठे बन करके एकदम रेडी हैं। तो Methi paratha बनाने की आज की मेरी ये ट्रिक आपको कैसी लगी? तो अगर आपको ट्रिक अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। और इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसके साथ ही सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि इसी तरह के टिप्स एंड ट्रिक्स आपको आगे भी मिलती रहे। Thank you so much, bye bye.